बू माफिया को गिरफ्तार करो महिला उत्पिड़न नहीं सहेंगे लिखी तक्तियों के साथ तीन दर्जन से अधिक महिलाई कलेक्ट्रेट पहुची जहां प्रशाशन के खिलाफ जम कर नारे बाजी की गई महिलाओं का आरोख है कि दबंग भू माफिया ने घर में घुस कर महिला से छेड़ छाड़ की कपड़े फाड़े जिसका विरोध करने पर उसके पती की भी चम कर पिटाई कर दी गई जिसमें पती कंभी रुप से खायल पती का जिरस्पताल में इलाज चल रहा है लेकिन पुलिस का खेल देखिए पिरित महिला की तरफ से छेड़ चाड़ और मारपीट की धाराओं मुकरतमत दर्ज कर लिया लेकिन महिला के FIR के करीब ठाई घंटे बार पुलिस ने आरोपि थाने पहुंचा तो उस समय पुलिस ने उसे गिराफतार क्यों रही किया इसी बात को लेकर गाउंगी करीब 50 महिलाएं जिला अधिकारी के पास फरियात लेकर पहुंची और आप बिती बताई मौके पर पहुंची S.P.C.T. ने तीन दिन के अंदर कारवाई करने का आस्व चेड़ खानी करें लगे जो आवाद दीन तो हम आएं उसके बाद उनका छोड़के हमें मार दी ज्यादा मार दी कौन लोग अरे रामनाज बर्मा पत्य नहीं थे रामनाज बर्मा फिर क्या हम गिर गे वहां भियोस हो गए तो बहला कि हमें आस्पितलम सब लोग डाल दे आपके पर आयार कर चाहिए अब वो पैसा कोड़ी दे के दर्ज कराएं है अपना करास केस बनाने लिया और क्या मोटी पार्टी है वो सब जमाम परकार का अनलीगल को यह राम कुमार अपना नाम राम कुमार हम जो अपनी घर में बहस लगा रहे हैं और राम नादर पीछे अब जो हमारे पती जो है बगल में काम कर देते तो जो है और दोड़ के आए तब उन्हें पर देंडलाशी सब मारा तो लोग है वो रामनाद बर्मा हमरे गाहां किसकी अपने कहां दिया है इसकी अपने तक वहां दिया है दर्सन नागा हाँ वहाँ जो द्या में भी सुनवाई नहीं हो रही है आड़ तारिक रखात है ये सुबह साथ बजे की यहां मिलने की पाद कर लेना इसको पकरदारी होगी है कि हम लोग पहले बताए कि कब तक होगी इसका जल्द सजल इसका पर देना क्या नाम है आपको चार दिन हो गय यहाँ कर दो अ